Hello friends, welcome to NETJRFMIND. Friends, हम political science की यूनिट 9 Public Administration को कवर कर रहे थे, ठीक है। ये Public Administration का एक क्रैश कोर्स है आपके NET JRF के एग्ज़ाम के लिए, जो कि 2023 में होने वाला है, आपके फैब 21 फैब से स्टार्ट हो रहे हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आप इन सारी क्लासेस को देख पाएँ, ठीक है। और हमने Public Administration की जो है एक प्लेलिस्ट बना दी है हमारे चैनल पर, ठीक है। तो आप सारे वीडियोस को क्लास 1 से लेकर आप सारी क्लासेस कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स, अब तक हमने क्या-क्या पढ़ चुके हैं हम इस Public Administration में, ठीक है। सबसे पहले हमने किया था Public Administration का मीनिंग क्या होता है और उसका विकास कैसे हुआ, ठीक है। फिर हमने किया था साइंटिफिक मैनेजमेंट थ्योरी को, जो कि आपकी टेलर ने दी थी, ठीक है। तीसरी क्लास थी हमारी क्लासिकल थ्योरी को हमने देखा, ह्यूमन रिलेशन थ्योरी देख चुके हैं, Mary Parker Follett, Chester Barnard, behavioural theory, decision making theory, motivation theory, Peter Drucker की मैनेजमेंट बाय ऑब्जेक्टिव हम देख चुके हैं, इकोलॉजिकल अप्रोच हमने देख लिया था, ठीक है। तो इतनी क्लासेस हमारी हो चुकी हैं और आज जो हम पढ़ने वाले हैं, आज का हमारा टॉपिक होगा New Public Administration, ठीक है। तो आप घबराइए मत कि Public Administration आखिर कब तक चलने वाला है, ठीक है। कुछ बच्चों को लग रहा है कि और कुछ तो हम कवर कर ही नहीं रहे हैं, है ना। लेकिन फ्रेंड्स, एक बात बता दूं कि किसी भी चीज़ को स्टार्ट करना आसान होता है, ठीक है, लेकिन उसका ख़त्म करना, उसको कंप्लीट करना अ, मुश्किल होता है, क्योंकि अधिकतर चीज़ें हम बीच में ही छोड़कर चले जाते हैं, ठीक है। अब अगर हमने ये यूनिट 9 Public Administration की स्टार्ट की है तो हम इसके सारे टॉपिक कवर करेंगे, ठीक है। ऐसे नहीं है कि एक आध टॉपिक हमने कर लिया और then हम, अ, दूसरी यूनिट पर मूव कर जाएं, ठीक है। तो टेंशन की बात नहीं है वैसे ज़्यादा, क्योंकि हम, हम अधिकतर टॉपिक हमारे हो चुके हैं, ठीक है। आज हमारा New Public Administration हो जाएगा, then हमारी बस ये 3 क्लासेस बचेंगी। कंपेरेटिव Public Administration क्या होता है, ठीक है, हम हमारी एक क्लास इस पर आएगी। Then, अ, न्यू पब्लिक मैनेजमेंट क्या है, इस पर एक क्लास आएगी। Then development administration क्या होता है, इस पर आएगी, ठीक है। और जो भी लास्ट ईयर के Public Administration यूनिट से प्रीवियस ईयर में क्वेश्चंस आए हैं, एक क्लास आपकी इस पर आएगी, ठीक है। जैसे ही हमारी ये क्लासेस कंप्लीट होंगी, तो आज कल में एक दो दिन में आपका पूरा Public Administration जो है कवर होने वाला है, यूनिट 9 आपकी, ठीक है। I hope कि आपने जितनी भी क्लासेस मैंने करवाई हैं उनके नोट्स बना लिए होंगे, ठीक है। आपके पास हर टॉपिक पर एक एक दो दो पेज के नोट्स होंगे, ठीक है। तो हम आज की क्लास स्टार्ट करते हैं, ठीक है। देखिए, New Public Administration.
देखिए फ्रेंड्स, जो New Public Administration है हमारा, ये ट्रेडिशनल Public Administration के प्रति एक रिएक्शन था। ये ट्रेडिशनल Public Administration के अगेंस्ट में आया था, जो कि काफ़ी ऑब्सोलीट, काफ़ी पुराना हो चुका था और जो बदलते समय की ज़रूरतों को पूरा नहीं कर पा रहा था, ठीक है, ट्रेडिशनल Public Administration जो था, इसीलिए New Public Administration आया, ठीक है। तो New Public Administration के लिए फ्रेंड्स 1968 में एक कॉन्फ्रेंस होती है जिसका नाम था Minnowbrook Conference, ठीक है। और ये किसके अंडर में होती है? ड्वेड वोल्डो, ये ड्वेड वोल्डो के अंडर में होती है, ठीक है। Minnowbrook Conference 1968, आप इसका ईयर याद रखेंगे क्योंकि ये पूछ लिया जाता है, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, जो 1960 का टाइम था ना अमेरिका के अंदर, टर्बुलेंस वो काफ़ी जो है मुसीबत भरा था, ठीक है, काफ़ी रेवोल्यूशनरी था, वहाँ पर काफ़ी सारे आंदोलन हो रहे थे, जैसे कि सोशल मूवमेंट्स, ठीक है। अमेरिका में काफ़ी सारे सोशल मूवमेंट्स हो रहे थे, हो रहे थे, anti war movements, civil right movements हो रहे थे, ठीक है। सेकंड वेव फेमिनिज्म की जो है सेकंड वेव भी उसी टाइम पर चल रही थी। तो young people began revolting against the old conservative norms. तो जो अमेरिका में यंग पीपल थे ना, वो जो भी पुरानी पुरानी परंपरा हैं, ठीक है, उनके प्रति क्या कर रहे थे, विरोध कर रहे थे। तो also extensive military intervention in Vietnam, तो उसी टाइम पर जो अमेरिका ने वियतनाम पर आक्रमण किया था उसको भी लोगों के द्वारा पसंद नहीं किया गया था, ठीक है, was not liked by the people. तो 1960 का टाइम जो था वो अमेरिका में कैसा था, टर्बुलेंस भरा था, ठीक है, काफ़ी क्रांतिकारी टाइप था, आंदोलन हो रहे थे, ठीक है। देखिए, सो it was realised, इसलिए ऐसा फील किया गया कि जो that neither the theory nor the practice of public administration was sufficient to deal with the changing situations. तो जो पुराना Public Administration है वो बदलती हुई सिचुएशन के से डील करने के लिए सफिशिएंट नहीं है, ठीक है। सो इसलिए a new public administration was required, ठीक है, विच फोकसेस ऑन पीपल। तो हमें एक ऐसा New Public Administration चाहिए जो लोगों पर फोकस कर सके, ठीक है, लोगों की ज़रूरतों को फोकस कर सके, जिसके फोकस में ही पीपल हों, ठीक है। इसीलिए फ्रेंड्स जो New Public Administration है उसके पांच गोल डिसाइड किए गए, ठीक है। तो उसके फाइव गोल्स डिसाइड किए गए, क्या? रिलीवेंस, प्रासंगिकता हो, नए Public Administration में क्या हो, प्रासंगिकता हो। रिलीवेंस का मतलब है कि जो अभी का टाइम है, जो अभी का सिनेरियो है, उससे वो रिलीवेंस हो, ठीक है, प्रासंगिकता हो उसकी आज के टाइम के लिए। Then values, जो भी आ, उसकी कुछ वैल्यूज़ हों, ठीक है। सोशल इक्विटी, सामाजिक समानता की बात करता हो। चेंज, जो भी चेंज हो रहे हैं उनके लिए वो अनुकूल हो। क्लाइंट ओरिएंटेशंस, उपभोक्ता उपभोक्ता सेंटर हो, ठीक है, वो जो भी क्लाइंट यानी कि उपभोक्ता को ध्यान में रखता हो, ठीक है। तो क्लाइंट ओरिएंटेशन, तो ये पांच गोल्स थे जिनको आप याद रखेंगे, ठीक है। तो रिलीवेंस हो, relevance, values, social equity, change, client orientation, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, जो तीन एंटी गोल्स भी थे, एंटी गोल्स का मतलब है जो इनका विरोध करते हैं, ठीक है। तो तीन एंटी गोल्स थे, क्या? एंटी पॉजिटिविस्ट, जो पॉजिटिविस्ट का विरोध करते हैं, एंटी टेक्निकल, जो तकनीकी चीज़ों का विरोध करते हैं, एंटी हैरार्कियल। हैरार्कियल का, हैरार्की का मतलब क्या होता है? इस तरीके से कुछ हैरार्की होना, बड़ा छोटा उससे, ठीक है, उसके नीचे, तो जो ऊंच नीच है ना, एंटी हैरार्कियल, ये उसका विरोध करता था, ठीक है। तो एंटी गोल्स में हमारे तीन हैं, एंटी पॉजिटिविस्ट, एंटी टेक्निकल और एंटी हैरार्कियल, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, अब हमें देखना होगा कि New Public Administration का विकास कैसे हुआ। ये चीज़ ना आपसे क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाने के लिए पूछ ली जाती है। तो सबसे पहले जो New Public Administration पर एक हनी रिपोर्ट आई, ठीक है, ये इसी की जो इन्हीं का नाम हनी था, ठीक है, किसी का नाम हनी था, तो उन्हीं की अध्यक्षता में इसको किया गया था, जो भी ये रिपोर्ट पर स्टडी करनी थी New Public Administration पर, ठीक है, इसीलिए इसका नाम हनी रिपोर्ट रहा। तो सबसे पहले 1967 में New Public Administration के विकास के चरण में, ठीक है, सबसे पहले द हनी रिपोर्ट आई 1967 में। उसके बाद 1967 में ही एक फिलाडेल्फिया कॉन्फ्रेंस हुई। ये सारी जो सम्मेलन है, रिपोर्ट है, कॉन्फ्रेंस है ना, ये सब New Public Administration के लिए हो रही है, नवलोक प्रशासन की वो कैसा होना चाहिए, क्या ऑब्जेक्टिव होने चाहिए, क्या हम चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले द हनी रिपोर्ट आई 1967, then Philadelphia conference हुई 1967 में ही हुई थी। Then Minnowbrook conference होती है फर्स्ट। ऐसी जो Minnowbrook Conference है फ्रेंड्स, ये तीन होंगे, ठीक है, आपको तीनों के ईयर याद रखने होंगे। तो Minnowbrook Conference फर्स्ट जो है वो 1968 में हुई। देखिए तो जो Minnowbrook Conference वन थी ना, इसके चार गोल थे, वही जो हमने अभी देखे थे, रिलीवेंस, वैल्यूज़, इक्विटी और चेंज, ठीक है। देखिए इसके बाद Minnowbrook Conference फर्स्ट के बाद जो है फ्रेंड्स Minnowbrook Conference टू होती है, ठीक है, Minnowbrook Conference टू होती है 1988 में। ये किसके, किसने इसको ऑर्गेनाइज्ड किया था? जॉर्ज फ्रेडरिक्सन ने इसको ऑर्गेनाइज्ड किया था, ठीक है। Minnowbrook Conference टू को जॉर्ज फ्रेडरिक्सन ने इसको ऑर्गेनाइज किया था। इसके बाद Minnowbrook Conference थ्री होती है जो कि 2008 में हुई थी, ठीक है, 2008 में हुई थी ये। आ, इसको किसने कंडक्ट किया था? रोजमरी ओ लेरी ने, ठीक है, ये इनके अंडर में हुई थी। तो तीन Minnowbrook Conference होती है, किसके लिए होती है ये? New Public Administration के लिए, ठीक है, New Public Administration के लिए ये होती है।
देखिए जो अभी ये जॉर्ज फ्रेडरिक्सन है ना, ये इनकी बुक का नाम है, जॉर्ज फ्रेडरिक्सन की बुक का नाम New Public Administration 1980 में ये पब्लिश हुई थी, ठीक है। तो आ, हमने देखा कि किस तरह से New Public Administration का विकास हो रहा है। सबसे पहले आपका हनी रिपोर्ट आई, then Philadelphia conference, then ये तीन जो हैं Minnowbrook Conference हुई हैं, ठीक है। तो हमने देख लिया कैसे विकास हुआ है, क्यों New Public Administration की ज़रूरत पड़ी, ठीक है। एक चीज़ और देखिए, यहाँ पर दो ये जो हैं दो पब्लिकेशन, पब्लिकेशन का मतलब बुक, ठीक है, ये दो बुक हैं New Public Administration पर जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखनी चाहिए, ठीक है। तो पहली बुक है फ्रेंड्स फ्रैंक जे मैरिनी की, फ्रैंक जे मैरिनी की बुक का नाम है towards a new public administration Minnowbrook perspective, ठीक है। ये मैरिनी की बुक है, ये लास्ट ईयर में आ चुका है क्वेश्चन। दूसरी बुक है डुएट वोल्डो की public administration in a time of turbulence, ठीक है, ये डुएट वोल्डो की बुक है। तो टॉपिक तो फ्रेंड्स हमारा कंप्लीट हो जाता है अभी New Public Administration, ठीक है। देखिए ये मैं राजेश मिश्रा सर की बुक है ना, जो कि बेस्ट है नेट के एग्ज़ाम के लिए, उसका थोड़ा सा मैं आपके लिए लेकर आई हूँ, ठीक है। आप अगर किसी के पास बुक नहीं है तो ये टॉपिक आप यहाँ से पढ़ सकते हैं, ठीक है। मैं आपको दिखा देती हूँ थोड़ा सा। देखिए नवीन लोक प्रशासन शब्दावली का अगर आपको ऊपर पूरा समझ में आ चुका है ना तो आप उसी का नोट्स बना ले, वो इनफ होगा I think. और अगर आपका थोड़ा सा मन है कि राजेश मिश्रा सर की आप ये बुक पढ़ना चाहते हैं और आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप यहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। तो ये मैं आपके लिए पूरा मैं आपको अभी दिखा दूँगी। तो थोड़ा सा हम देख लेते हैं कि नवीन लोक प्रशासन शब्दावली का सर्वप्रथम प्रयोग फ्रैंक मैरिनी ने, ठीक है, 1971 में अपनी पुस्तक towards a new public administration the Minnowbrook perspective में किया था। ये बुक हमने अभी देखी थी फ्रैंक मैरिनी की, ठीक है। तो आप याद रखना New Public Administration जो ये वर्ड है सबसे पहले इसका किसने यूज़ किया था, फ्रैंक मैरिनी ने ही किया था, ठीक है। इनकी बुक का नाम आप याद रखेंगे towards a new public administration the Minnowbrook perspective, ठीक है। तो ये पहला हो गया हमारा। दूसरा और क्या बताया है कि नवीन लोक प्रशासन का जो पिता है, हाँ ये भी चीज़ आप याद रखेंगे, डुएट वोल्डो को माना जाता है, ठीक है। New Public Administration का पिता किसको माना जाता है, फादर डुएट वोल्डो को माना जाता है, जिन्होंने मिनोब्रुक सम्मेलन की अध्यक्षता की थी, ठीक है। देखिए 1960 के दशक से ही नवीन लोक प्रशासन के लक्षण दिखाई देने लगे थे। इस दशक में इससे संबंधित निम्नांकित सम्मेलन हुए थे। सम्मेलन अभी हमने देखे थे ना। देखिए नव लोक प्रशासन का उदय हम देख चुके हैं, जो भी इससे रिलेटेड तथ्य हैं वो आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। देखिए 1967 में मैंने आपको बताया कि सबसे पहले हनी रिपोर्ट आई थी, ठीक है, आप देख लेना, पूरा पढ़ लेना अगर आपका मन हो। Then देखिए 1967 में ही अभी बताया आपको कि फिलाडेल्फिया सम्मेलन हुआ था, कॉन्फ्रेंस हुई थी, ठीक है।
देन 1968 में ड्वेट वोल्डो का आ, मैं आपको बुक बताई थी अभी ऊपर, public administration in a time of revolution, ये प्रकाशित हुआ था। देन 1968 में Minnowbrook Conference वन हुई थी, ठीक है, देख लेना। इसके चार मौलिक उद्देश्य थे। क्या मौलिक उद्देश्य थे? जिसको इंग्लिश में नहीं समझ में आता यहाँ वो हिंदी में देख सकता है, ठीक है। देखिए मौलिक उद्देश्य चार क्या थे? रिलीवेंस यानी प्रासंगिकता, दूसरा मान्यताएं व सामाजिक मूल्य यानी कि वैल्यूज़, तीसरा सामाजिक दृष्टिकोण और चेंज यानी कि परिवर्तन, ठीक है। अब तक लोक प्रशासन स्थिर था, ठीक है, जो ट्रेडिशनल था ना वो अब तक लोक प्रशासन स्थिर था, जो है उसी का अध्ययन करता था, लेकिन नौकरशाह प्रबंधन का अध्ययन, ठीक है, लेकिन नौकरशाह के उद्देश्य व समस्याओं के समाधान व परिवर्तन पर बल दिया गया। तो अब परिवर्तन की बात की जा रही थी, ठीक है। देखिए 1971 में फ्रैंक मैरिनी के संपादन में toward a new public administration the Minnowbrook perspective इसका प्रकाशन हुआ, हम देख चुके हैं ऊपर बुक, ठीक है। और नव लोक प्रशासन की विषय वस्तु के पांच भागों में विभाजित किया गया, वही प्रासंगिकता, सामाजिक समता, ठीक है, मूल्य परिवर्तन, उपभोक्ता केंद्रित, ठीक है। देखिए वर्ष 1971 में डुएट वोल्डो के संपादन में public administration in the time of turbulence का प्रकाशन हुआ। ये ईयर आप याद रखना 1971, ठीक है, ऐड कर लेना अपने नोट्स में। वर्ष 1980 में जॉर्ज फ्रेडरिक्सन की पुस्तक New Public Administration प्रकाशित हुई, ठीक है। New Public Administration किसकी बुक है? जॉर्ज फ्रेडरिक्सन की बुक है, 1980 में ये आई, ठीक है। देखिए तो ये आगे भी है थोड़ा सा हम देख सकते हैं। देखिए अभी हमने ऊपर देखे थे तीन एंटी गोल्स देखे थे, anti positivist, anti technical, anti hierarchical, ठीक है। यहाँ पर वो हिंदी में दिया गया है। तो ये किसने यूज़ किया था? रॉबर्ट टी गोलम्बिबस्की के अनुसार नवलोक प्रशासन के तीन प्रतिलक्ष्य हैं, एंटी गोल्स हैं, ठीक है, तीन प्रतिलक्ष्य हैं। पहला क्या है? इसका साहित्य प्रत्यक्षवाद विरोधी है। एंटी पॉजिटिविस्ट हमने देखा था ना, तो इसका जो साहित्य है वो प्रत्यक्षवाद का विरोधी है, जिसका अर्थ क्या है? यह मूल्य युक्त रूप वाले लोक प्रशासन की परिभाषा को नकारता है, तर्कवादी उपागम को नकारता है, राजनीति प्रशासन द्विभाजन को नकारता है। एंटी गोल, एंटी पॉजिटिविस्ट, ठीक है। दूसरा हमने देखा था एंटी टेक्निकल, यह तकनीकीवाद का विरोधी है, ठीक है। तीसरा हमने क्या देखा था? एंटी हायरार्कियल, तो यह कमोबेश नौकरशाही विरोधी और ऊंच नीच कर्म का विरोधी है, हो गया, ठीक है। देखिए फ्रैंक मैरिनी ने ही नवलोक प्रशासन की विषय वस्तु को पांच शीर्षकों के अधीन संशोधित किया। जो फाइव गोल्स हमने देखे थे ना अभी ऊपर, रिलीवेंस प्रासंगिकता, वैल्यूज मूल्य, सोशल इक्विटी सामाजिक समानता, चेंज परिवर्तन, क्लाइंट ओरिएंटेशन उपभोक्ता संकेंद्रित, ठीक है। वही सब चीज़ें हैं, जिसको हिंदी में लिखना है वो हिंदी में लिख सकता है, जिसको इंग्लिश में लिखना है वो इंग्लिश में लिख सकता है, ठीक है। I hope कि समझ आपको आ गया होगा, तो ये आप पढ़ सकते हैं।
देखिए फ्रेडरिक्सन के अनुसार नवलोक प्रशासन, नवलोक प्रशासन जो है वो कम व्यापक और ज़्यादा सार्वजनिक है, ठीक है। ये इसकी विशेषताएं हैं, ज़रूर देखना आप। अ, कम विवरणात्मक और ज़्यादा सुझावात्मक है, ये फ्रेडरिक्सन के अनुसार। जो बदल नहीं सकता उसके प्रति कम सरोकार और बदलते यथार्थ के प्रति ज़्यादा सरोकार रखता है नवलोक प्रशासन, ठीक है। देखिए, और कम तटस्थ और ज़्यादा आदर्शवादी है, कम वैज्ञानिक नहीं है, तो ये सारी फ्रेडरिकसन के अनुसार ये नवलोक प्रशासन की विशेषताएं हैं, ठीक है। देखिए ये नवलोक प्रशासन की विशेषताएं हैं, इनको आप ध्यान में रखेंगे। कुशलता व मितव्ययता पर जोर देता है, विकेंद्रीकरण बहुलवादी है, ठीक है। आ, लोक प्रशासन को एक स्वतंत्र विषय के रूप में मान्यता देता है ये, ठीक है। निजी और लोक प्रशासन के मध्य अंतर में कमी, आ, लोक प्रशासन विज्ञान नहीं है, ये सब आप देख लेना, ठीक है, पढ़ लेना। लोक प्रशासन के गुण, देन ये देखिए, हाँ ये Minnowbrook Conference 2 है जो कि 1988 में हुई थी, हम देख चुके हैं, ठीक है। तो हमारा सारा हो चुका है। ये जो विकास प्रशासन है ना, डेवलपमेंट एडमिनिस्ट्रेशन, ये हम आने वाली क्लास में करेंगे, ठीक है। तो इसके लिए आप नेक्स्ट क्लास हम करेंगे, क्योंकि ज़्यादा फिर बड़ा वीडियो क्लासेस हो जाएगी हमारी, ठीक है। तो आपको कैसा लगा ये क्लास, कितना समझ में आया, कमेंट में ज़रूर बताएं, लाइक ज़रूर करें, ठीक है। यही सब ना मोटिवेशन का काम करता है फ्रेंड्स, और कुछ नहीं, ठीक है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाली हमारी सारी क्लासेस मिल चुके, ठीक है। और जैसे हमने Public Administration का क्रैश कोर्स कंप्लीट किया है ना अच्छे से, हर एक टॉपिक हमने देखा है, वैसे ही हम जो बाकी की यूनिट्स हैं ना उनको भी करने वाले हैं। इसलिए इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें और शेयर करें, ठीक है। कमेंट ज़रूर करें आपको ये क्लास कैसी लगी। Thank you.